जैसे मेष राशि के लिए थोड़ा अत्यंत प्रभाव है तो उनको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। मेष राशि को अभी ग्रहण के प्रभाव से एक से दो महीना इस प्रभाव के कारण दो महीना मेष राशि वाले को घर में कुछ तकलीफें रहना, कामों में तकलीफें रहना, जन्म राशि में गुरु राहु का ये प्रभाव ग्रहण के कारण होने के कारण मेष राशि को आरोग्य और घर के व्यवहारों में थोड़ा सा उन लोगों को ध्यान से रहना चाहिए।
हम्म।
उनको थोड़ा दिक्कतें एक दो महीने के लिए दिक्कतें होने की संभावना ज़्यादा रहेगी।
मतलब बाद में भी प्रभाव पड़ सकता है।
ग्रहण का प्रभाव जिस राशि में होता है उस राशि का उस दिन से लेके छः महीने तक होता है। किसी को पहले दो तीन महीने में दिखेगा, किसी को चार महीने में दिखेगा, बट उसका प्रभाव थोड़ा रहता है। और मेष राशि वाला इस समय विशेष रूप से दुर्गा जी का पूजा वगैरह करके उनकी आराधना वगैरह करते हैं, ग्रहण का नियम पालन करते हैं, तो उनको जो है इस वाले जो भी दिक्कतें हैं उनसे जो है छुटकारा मिलती है और वो जो है अपनी ज़िंदगी सही ढंग से आगे जा सकते हैं। और वृषभ राशि के लिए, वृषभ राशि के लिए ये व्यय स्थान में गुरु राहु का प्रभाव रहना और वृषभ राशि के लिए व्यय स्थान में रहने से वृषभ राशि के लिए ग्रहण प्रभावों के कारण पैसों में थोड़ा दिक्कत आना, खर्चे वगैरह में थोड़ा दिक्कत आना और उनको थोड़ा उधार वगैरह ज़्यादा लेने की स्थिति आना, थोड़ा सा वृषभ राशि के ऊपर ये प्रभाव रहता है। अब मिथुन राशि में, मिथुन राशि की अगर हम बात देखेंगे, मिथुन राशि को यह ग्रहण थोड़ा इनको मतलब लाभ जैसा रहेगा।
मिथुन हम्म।
मिथुन राशि को लाभ स्थान में ये ग्रहण होने के कारण मिथुन राशि वाले के लिए ये ग्रहण अच्छा फल देने वाला है। इनमें उनको लिए जो है कोई भी आ, आपत्ति नहीं है। वो जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें उनको सत्फल और आने वाले छः महीने में उनको शुभ फल मिलने वाला है मिथुन राशि को।
मिथुन राशि को। जी।
और विशेष रूप से कर्क राशि, कर्क राशि को एक तो अष्टम शनि जिसको ढैया भी बोलते हैं, तो और उसके साथ ये ग्रहण का प्रभाव से आरोग्य विषय में और परिवार के विषय में कर्क राशि में थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, उनको थोड़ा सा प्रभाव होने का संभावना इस पर ग्रहण का प्रभाव है।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद सिंह राशि, सिंह राशि के लिए गुरु राहु के प्रभाव से अभी जो समय चल रहा है ये सही चल रहा है। अब उसके बाद है कन्या राशि। कन्या राशि को अष्टम स्थान में गुरु राहु और विशेष रूप से केतु और विशेष ये केतु जो है कन्या राशि के पास होना, मतलब ये होने के कारण वाक स्थान में इनका हो जाने के कारण कन्या राशि को भी ये वाला प्रभाव हो रहा है। और विशेष रूप से तुला राशि, अभी ये जो चंद्र ग्रहण जो ये हो रहा है, जन्म राशि इनका मेष में विशेष रूप से गुरु और राहु का होना और तुला राशि में जन्म राशि में केतु होना, तो तुला राशि वाले के लिए ग्रहण का प्रभाव होगा। तुला राशि वाले भी ये ग्रहण ना देखना थोड़ा अच्छी बात है। और ये ग्रहण के समय अगर वो दुर्गा का पूजा करते हैं, दुर्गा के साथ ये गणेश जी का भी आराधना करने से तुला राशि वाले के लिए थोड़ा ये ग्रहण के जो प्रभाव है वो कम होगी। तो तुला राशि वाले के लिए भी ग्रहण का थोड़ा प्रभाव से थोड़ा उनको जो है कामों में दिक्कत आने की स्थिति स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
जी। जी।
वृश्चिक राशि वाले के लिए, वृश्चिक राशि के लिए जो ढैया उनके लिए भी जो है चौथे स्थान में शनि संचार जो है उतना सही नहीं है। उसके साथ गुरु राहु और चंद्र जो है <clears throat> सिक्स्थ स्थान में मतलब शत्रु स्थान में रहना और उस शत्रु स्थान में चंद्र का भी प्रभाव होने से थोड़ा उनको लोगों से दुश्मनी बनना, वो जो भी कार्य कर रहे हैं तो उसमें गुस्सा ज़्यादा आना, ये सब चीज़ें उनको रहता है। तो इसलिए वृश्चिक राशि के लिए भी ये ग्रहण का प्रभाव थोड़ा शत्रुत्व के मामले में थोड़ा ज़्यादा अधिक रहेगा। अब अब देखते हैं धनु राशि।
हम्म।
धनु राशि वाले के लिए ग्रहण जो है शुभ फल दे रहा है। उनको जो है पंचम स्थान में ये सारे गुरु राहु का ये होना, तो धनु राशि के लिए ग्रहण के प्रभाव अच्छे ही फल मिलने की संभावना ज़्यादा है। मकर राशि के लिए चतुर्थ स्थान में ये ग्रहण का प्रभाव रहने के कारण, गुरु राहु का ये मिलन, ये रहना, चंद्र का मिलन रहने के कारण मकर राशि वाले के लिए आरोग्य विषय, व्यापार विषय में थोड़ा सा संपर्क रहना चाहिए। उनको खर्चा होने की स्थिति ज़्यादा है और अनारोग्य समस्या जो है उनको थोड़ा सा दिक्कतें करेगी। अब है कुंभ राशि। कुंभ राशि अभी साढ़े साती में है और उनके लिए विशेष रूप से जन्म शनि भी चल रहा है और विशेष से कुंभ राशि के लिए तृतीय स्थान में होना है। तो कुंभ राशि के लिए मध्यस्थ फल दिख रहा है। उनके लिए ना कोई ज़्यादा अच्छा है ना कोई खराब है, बट साढ़े सात के कारण उनको जो है चीज़ें मध्यस्थ रूप से चल रहा है। अब सबसे आखिरी राशि है मीन राशि। मीन राशि वाले के लिए ग्रहण का प्रभाव रहेगा। मीन राशि वाले के लिए एक तो साढ़े साती का प्रभाव है इनको, और उससे भी वाक स्थान में गुरु राहु चंद्र। मीन राशि वाले किसी से बात करते समय ध्यान से बात करें, झगड़ाओं से दूर रहें, गुस्सा छोड़ने की कोशिश करना चाहिए। इनको आने वाले तीन चार महीने में कहीं पे भी नौकरी कर रहे तो नौकरी में दिक्कतें, बातों की वजह से, झगड़ा की वजह से, सेल्फ रिस्पेक्ट की वजह से कुछ दिक्कतें आना, व्यापार में झगड़ा होने का और घर में भी कुछ ना कुछ दिक्कतें आने की संभावना है। तो अपने वाक स्थान में ये सब चीज़ें होने के कारण किसी से भी बात करते समय गुस्से को नियंत्रण करके चीज़ें रखने से उनके लिए तो कुछ भला हो सकता है। इसलिए मीन राशि वाले भी दुर्गा जी का पूजा करने से ये स्पष्ट रूप से, इससे पहले इसी कार्यक्रम में बता रहा था मैं, जब मेष राशि में ये ग्रहण हो रहा है तो मैंने केतु जो है गलती से कन्या राशि बोला, वो तुला राशि में केतु, तो तुला राशि में केतु होने के कारण ये प्रभाव जो है मेष और तुला राशि और उसी के साथ साथ ये कन्या राशि में, और ये जो जितने भी राशि है ये सारे जो है उसका प्रभाव ऐसा होता है।
अच्छा। कन्या। हम्म। बिल्कुल, तो यानी कि बारह राशियों में से मेष, तुला और कन्या वाले थोड़ा सा विशेष ध्यान दें।
ध्यान दे, आ, मिथुन और धनु राशि वाले के लिए बहुत अच्छा हो रहा है।
हालांकि मिथुन राशि वालों के लिए ये थोड़ा सा फिर भी सहूलियत अच्छा होगा।
मिथुन राशि धनु राशि वाले के लिए, सिंह राशि के लिए भी अच्छा है और विशेष रूप से थोड़ा सा ध्यान रहे।
जी। हम्म लेकिन मेष, तुला और कन्या वाले थोड़ा सा ध्यान दें इस चंद्र ग्रहण में। जी।
और जिसका वृश्चिक और कर्क वाले जो ढैया में चल रहे हैं, मतलब एक अष्टम स्थान में शनि और जो चतुर्थ स्थान में शनि है, इनके लिए भी थोड़ा सा ध्यान रहे।
जी। आ,